और फाइनली किंग कोली का बला बोला और ऐसा बोला कि एकदम राइट टाइम पे बोला और बैंगलूरू के फैंस के अंदर से यही निकल रहा है कि इस बार हो सकता है इस साला का पना मते लेकिन बैंगलूरू के फैंस मनी मन ये भी सोच रहे होंगे कि कहीं 21 माई को मुंबई से अगर दिल्ली जीत गई तो उतना आगे नहीं जाते हैं कल के मैच की कथा सुनाते हैं और उस मैच में बने विलेंस हैं आपको मिलवाते हैं लेकिन उससे पहले अपना गेमस अगर अब तक डाउनलोड नहीं किया है तो प्लीज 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 डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है जल्दी से उस पर क्लिक करके अपना गेमस अपने फोन में डाउनलोड करिए खेल के मज़ा आजाएगा और सिर्फ खेल के नहीं वहाँ पर बहुआ से भी मिलने का आपको मौका मिलेगा हर स्टेप पर बहुआ की आवाज आएगी और एकदम अलग स्टाइल में आपको वहाँ पर फील आजाएगी खूब साड़े रिवार्ट्स जीतोगे और वहाँ पर रिवार्ट्स जीतने के बाद उससे शॉपिंग भी कर सकते हो ठीक है वेल टॉस जीतकर पहले बल्ले बाजी करने उतरी टेबल टॉपर टीम गुजरात शुरुआत बड़े जटके के साथ हुई क्यों क्योंकि शुपमंगिल को हिजल वुट ने चकमा दे कर आउट कर दिया और बना दिया गुजरात की हार की वजए जी हां मैच का विलन इस सीजन गुजरात के लिए शुपमंगिल ने वैसे अच्छी वल्ले वाजी करी है लेकिन जिस समय उनके फॉर्म को पीक पकड़ना चाहिए था वो स्लिप में पकड़े जा रहे हैं अब हम सब की निगाहें रहेंगी दिल्ली वर्सेस मुंबई के मुकाबले पर क्यूंकि अगर दिल्ली वहां पर जीती है तो बैंगलूरू का पत्ता कड़ गया लेकिन अकर मुंबई वहां पर दिल्ली को आरा देती है तो इस साला कप नम्दे के एक कदम और नजदीक विर जीतना एंजॉय करने थैंक यू पर वाचिंग क्रिको को सब्सक्राइब करना जयें